Welcome to LearnAbagus Online.in Register करने के बाद हमारा जो step है access करने का किस तरीके से है ये course वो सीखना है तो चलिए सीखते हैं सबसे पहले हमें क्या करना है हम LearnAbagus Online.in हमारे browser में type करेगे आप हो सके तो Google Chrome ही use करेगे अब यहाँ पर हम menu bar के लिए click करेगे तो menu ऐसे open होगा इनकेस यहाँ पर आपको log in यानि log in नहीं दिख रहा है तो वहाँ पर दिखाए देगा log out, तो आपको कुछ click नहीं करना है, क्या दिखाए देगा वो इसके बाद हम देखते हैं, तो log in किया हमने, और log in करने के बाद हमने account create करते लग जो user id and password create किये थे, वो यहाँ पर simply type करन है, अब यह हमने log in पर click करते हैं, log in पर click करते ही हम पहुचेगे Android course पर, but in case आप पहले सी यह login हो, तो simply यह menu आपको login पर click करना है, और menu पर click करना है, और dashboard जो दिखाए दे रहा है, वहाँ पर click करते ही आप पहुच जाओगे यह वाले page पर, तो इस वाले page पर पहुचने के बाद आपको Android course पर click करना होगे, अगर login कर रहे हैं, तो आप Android course पर ही पहुचे होगे, हम ने जो Android की है, वो आपको दिखाए देगी, तो हम simple level 1 में जाते हैं, level 1 के page पर हम पहुचेगे, जहाँ पर information दी गईगे, यह course में क्या है, कैसे content है, वो सारी चीज़े, तो इस page पर पहुचने के बाद, हम एकदम नीचे, एकदम नीचे पहुचेगे, और थोड़ा सा क्लिक करना है, और यह क्लिक करते ही, आप पहुचाओगे, अपने जो भी course छोड़ा है, अपने जहाँ पर, वहाँ पर, जैसे मैं अभी हूँ, week 1 के class 2 है, तो यह video देखना है, video देखने के बाद, यहाँ पर जैसे complete lesson, हर एक lesson complete करो, यानि देखो, और देखने के बाद, हमें complete lesson पर click करना है, अब यह complete हो गया, उसके बाद, यह उपर जो arrow दिख रहा है, वहाँ पर click करते ही, हमें पूरा menu देखा है, अब हम week 1 में हैं, तो week 1 में हम page में कैसे beats draw करने हैं, वो देख रहा है, हमारा सबसे पहला task है, introduction, introduction complete करने के बाद, जैसे introduction का video है, तो वो video में हम सिख के कैसे abacus का use होता है, उसके beats की counting कैसे होती है, वो सारी चीज़े इस video में देखने के बाद, हम next पर click करेगे, या तो फिर उपर arrow पर click करके, introduction की नीचे जो flashcard है, उसके उपर click करेगे, तो हर एक lesson complete करने के बाद, वहाँ पर daily या weekly practice होगी, तो वो आपको complete करनी है, और 9056, तो इस तरीके से पूरे answers आपको complete करने है, और answers complete करने के बाद, सब feel हो जाने के बाद, submit पर click करना है, जैसे ही आप submit click करोगे, आपको result यहीं मिल जाएगा, और result के साथ साथ आपको mail भी मिलेगा, कि आपकी कितने right है, और कितने wrong है, यह complete हो जाए, तो वापस से arrow click करना ह है, और जो भी task हमारा बाकी है, वो हम complete करेंगे, जैसे week 1 में हम pages ही करेंगे, week 2 में जो है, वो हम abacus के beats के बारे में, direct addition subtraction के बारे में सीखेगे, और उसके बाद, week 1 में हमें यह lessons complete करने है, जैसे week 1 में हम क्या देख रहे हैं, 1, 2, 3 and 4, 4 video lessons है, और 1, 2 and 3 daily practice है, तो week 2 जो है, तो week 2 में 1 जो practice है, वो हम day 1 पर करेंगे, day 2 पर day 2 की practice करेंगे, और day 3 की day 3 में करेंगे, तो उसी तरीके से सारे week में हमारे पास video lesson, वो particular week में 1 day और जो practice है, वो daily 1 हमें करने, जैसे day 1 की practice, day 2 की practice, day 3 की practice, day 4 की practice, day 5 की practice, तो इस तरीके से हमें complete करना है lesson, आप कोई भी question हो आप को आप यहां पर browse question browse q&a में जाकर मुझसे directly पूछ सकते हो या तो फिर simply whatsapp button है whatsapp button पर click करते ही आप मुझसे भी connect हो सकते हो right तो इस पर क्या होगा कि आप जैसे ही click करते हो और click करते ही आप whatsapp पर जाते हो तो page number के साथ मुझे दिखाए देगा तो page page number के साथ आप मुझे आपका जो भी question है वो type करकर बे सकते हो तो see you in class happy learning बाबाई